काफी बहतर और काफी बढ़िया होता हुँ चल रहा है आज भी हम आपके सावने कुछ एक रिजर्ट्स बेसी शेयर रखने वाले हैं और यह बताने के लिए दो सही होगी मेरे साथ हैं सुमेथ हमको बताएंगे कुछ एक नंबर्स साथे साथ पूजा भी हमको बताएंगे और इन नंबर्स को जो मेरे दो सही होगी आपको बताने वाले हैं उनमें क्या अभी बाय करना है अभी थोड़ा रोख जाना है वेटेज क्या होने चाहिए खरिदारी की लेवल्स अच्छे भी हैं उसकी पूरी आडिट आपके सामने हाथो हाथ होगे और आडिट काम करेंगे संदीब जैन जो हमार साथ जैपूर से जुड़े हैं उनसे हम जानेंगे कि उन शेर्स में एक्चुली करना क्या है नमबर्स अच्छे आ रहे हैं बुरे आ आड़े हैं ट्रेड लेना भी है के नहीं लेना ये भी तो important है ट्रेडिंग करने है के इन्वस्मेंट करने हैं ये भी तो जाना ज़रूरी है इसलिए पूरी त्यारी आज इस कारिकर्म के जरीए आप कर लेजेगा ये हफते भर की तहरी वाला शो है जिसके मुशुरुआत करने वाले हैं तो पूजा के पास आज कुछ फार्मा के शेयर्स हैं, कुछ केमिकल्स के शेयर्स हैं जो कि माकेट के थीम के हिसाब से थोड़ा मैच भी करते हैं चलते भी हैं, थोड़ा अच्छा मूव भी देते हैं तो पूजा से शुरू करते हैं, कैडिला, पूजा कैसे नंबर आने कैडिला के हैं कैडिला से तो इस बाद तक के सबसे शांदार नंवर्स की उमीद की जारी हैं काफी अच्छे नंवर्स एक्सपेटेड़ हैं ये कॉर्टर जो होगा, कमप्री ने जो कुछ नए लाँचेस किये हैं, बड़े लाँच किये हैं उससे कमप्री को इस बाद काफी जादा फाइदा होगा कुछ ड्रग्स जो हैं, जैसे कि अगर लियाल्डा है, टाइमिल फ्यू है ये कुछ ऐसे ड्रग्स हैं, यूएस मार्केट में कमप्री ने लाँच किये हैं, इनके जादा कुछ कॉम्पेटिशन भी नहीं है इस वज़े से भी कमप्री को काफी जादा फाइदा इस्तिमाही देखने को मिलेगा और अगर फॉर्मुलेशन कारोबार पर इनके नजर डालें, तो एक्सपोर्ट फॉर्मुलेशन कारोबार से स्टाट पर्सन योगदान इस वार कमप्री को मिलेगा जो इनका घरेलू का फॉर्मुलेशन कारोबार होगा, पचास परसन ग्रोथ देखने की उमीद है तो मोटा मोटी हर फ्रेंट पर नंबर्स काफी अच्छे नज़र आ रहे हैं और ये कुछ ऐसे factors हैं जो कि company growth को support भी करेंगे तो शांदार growth इस बार expected है revenue में हम उमीद कर रहे हैं कि 40% से जादा की growth देखने को मिल सकती है मुनाफ़ में एक शांदार jump देखने को मिलेगा जो last year था company के लिए वो छोटा base भी था तो उससे अगर compare करेंगे तो एक शांदार growth 100% से जादा की growth इस बार रहेगी दुगना मुनाफ़ा हो जाएगा और margin के front पर भी काफी अच्छे numbers expected है तो हर front पर number expected है और काफी सारे जो factors भी है वो भी company के नतीजों को इस पर काफी जादा support करेंगे ठीक है हम उम्मीद तो नहीं करते हैं आप Cadillac के दवाई खाएं या फिर खाते होंगे लेकिन हाँ Cadillac का share जरूर रखेगा अच्छा पूजा में को सिर्फ आपसे यह जाननी है जब मुनाफ़ा दोगुना होके आ रहा है marginals भी almost दोगुने हैं कोई adjustment तो नहीं है नहीं adjustment तो ऐसा कुछ हमें यहाँ पर इस वक्त जो रिपोर्टस हमने देखी है इकलोती भारत की company ऐसे जिसके बस अभी भी इतने ज़्यादा लाइसें सिर्फ launch ना बाकी रहेगा अब तो चाइना का बाजार भी इनके लिए नया market खुलने वाला है जापे भारत और चाइना के बीचे बालेटरिल करार भी हुए जैसा आप तो पहला शेयर आपके सामने है शुक्रिया पहल तो समय देने के लिए इस मुन्दे वाले खास कारकरम में में को जरा बताईए कैडिला पे आप क्या मोहर लगा रहे है देखिए मेरे इसाफसे तो hold करना चाहिए और buy on declines के रननीती भी अपना सकता है कि यूएस मार्केट्स भी अच्छे हैं मार्जिंस में भी आउट परफॉर्मेंस दिख रहा है बहतर ही हो रही यह चीज़े और वैसे देखा जाए तो बहुत ज़्यादा परफॉर्म यह स्टॉक किया नहीं है तो डाउंसाइड डिस भी बहुत ज़्यादा लगती नहीं है तो मेरे हिसाब से तो इस स्टॉक को विल्कुल hold किया जाए और longer term का जो target है वो करीब 480 का है मेरी तरब से ठीक है long term का target 480 का है जिनको भी hold करना है नतीजों के साब से 395 का target अल इंडिया सुमित नंबर कैसे आ रहे है अल इंडिया के शुक्रण इंपि देखिए अल इंडिया केस में नंबर मिले चुले रहेंगे विक्री के फ्रेंट पे करीब करीब 17% बढ़ात का अनुमान लगा जा रहा है अपरेटिंग फ्रेंट पे नंबर करीब 70% बढ़ सकता है और मुनाफ़ा भी 6,5-6% मेंड़ने का नुमान लगा जा रहा है दो तीन फैक्टर जो है वो है कि एक तो कुरूड का आउटपट हो थोड़ा गिरेगा इस वैसे इनको उतना बेनफिट नहीं आने वाला है लेकिन हाँ कि रुपीड डॉलर की इक्वेशन इनके जो इंपोर्ट करने वाली कंपनीज है उनके लिए एक कुरूशल रही थी इस कौटर के अंदर और दूसा कंपनी के जो रियलाइजेशन वो भी इंप्रूव हुई है करीब करीब साड़ा तीरा परसेंट के आसपास जो रियलाइजेशन है वो बढ़ा है जिसका एक इंपैक्ट जरूर देखने को मिलेगा तो ओवराल सिच्वेशन इनकी अतनी अच्छी नहीं है लेकि क्योंकि ONGC के नमबर्स भी ठीक ठाक थे तो उसके आधार में मानके चलते हैं कि हाँ नमबर्स इनके थोड़े बेतर साइड पे और फिर मिलेजुले साइड पे देखने को मिल सकते है अगर नमबर मिलेजुले आने हैं उसके मुनाफ़ाप का साड़े च्छे परसेंट सेल्स करीच सत्राँ परसेंट बढ़कर आ रही है और मार्जन जो है चब़ीस से अड़ती सारे है इसमें सबसे इंपॉर्टन चीच क्या है किसको सबसे जड़ा देखना है जैसी नमबर्स आएं तो देखिए दो चीज़ है पहला तो एक तो मार्जन किस तरह की आते है पांच-छे बटन बढ़ने का अनुमान है दूसरा रियलाइटेशन कि वो भी अनुमान लगा जा रहा है करी पांच डॉलर बढ़ेगा बहुत सही तरीका था आपका ये सवाल पूछने का इनफेक्ट देखिए वैसे तो अगर OMC's और Oil & Gas के शेर्स के अगर बाइंग की राइद देते हैं तो थोड़ा अलग सा ही लग रहा था बट फिर भी मैं काऊंगा कि Oil India में सम्हाओ मुझे फंडामेंटल ये स्टॉक अच्छा लगता और पहले भी मैंने काफी बढ़ इस टॉक को रेकमेंड किया वाइस सेक्टर में O&GC के रिजल्ट भी ठीकी थे आस तक के टार्गेट के लिए होल्ड किया जा सकता है अच्छे नंबर आएंगे इस कंपनी के लिए और दूसरा अजिस्टर और नॉन अजिस्टर दोनों तरह का प्रॉफिट अपने आपके साम में रखा अगर बिना अजिस्टमेंट के आप इसमें कोई देखेंगे तो तीन गुन आपको बढ़कर देखेंगा हो सकता है पहला फ्लैश यह ऐसा ही आए जब अजिस्ट होके आएगा तब आपको देखेंगा कि आपे सो परसेंट मनाफ़ा बढ़ा है यह भी कम नहीं है इस बार के नंबर्स के लिए और यह शायद हो सकता है टाटा स्टील को चला दे मैटल्स क्योंकि ग्लोबल मारकेट्स के मैलड़ डाउन के इसे थोड़ा वहत नीचे भी है तो वैलोईशन भी शायद ठीक लग रही होगी जैसा आप यह वैलोईशन के हिसाब से में को रिजल्ट का एक शेर ढूंड़ना है और मैं नतीजे भी देख रहा हूँ परक रहा हूँ आपके बाद में सुन रहा हूँ टाटा स्टील को नतीजों के हिसाब से ले लूँ क्या भी देखें लिया जा सकता देखें मुझे ऐसा लगता हाला कि देखें मेटल स्टॉक्स में थोड़ा सा डर लगता जब ट्रेड वर की कोई भी बात आती है बट अल्रेडी करेक्टेड हो चुके हैं यह और जिस तरीके के रिजल्ट्स के अनुमान लगा रहा है स्क्रीट्स 10-12% की डाउंसाइड रिस्क है और अपसाइड मुझे ठीक ठाक से लगती है यहां से तो रिस्क रिवर्ड रेशियो के लियाद से तो बिलकुल लेना बनता है और जो रिजल्ट्स की क्वालिटी और जो रिजल्स आने वाले है उसके इसाब से दो बाइंग बनती है तो का अगे का आउट्रो क्या निकल करा आता उस पर भी नजर रही क्योंकि वैसे तो टाटा केमिकल कारोबार की कम्पनी हुआ करती थी यह लेकिन अब यह फटलाइजर और अग्रिकारोबार से एक्जिट कर लिए क्योंकि वह कुछ बिजनस का अच्छा परफॉर्म नहीं कर और निदरलेंड का भी एक कारोबार कम्पटी ने बेचा है तो इस बार हम देखे कि कुछ वन आफ गेन होता हुआ नजर आएगा लेकिन जो कारोबार बेचे हैं कम्पटी ने उसका असर फिर इस बार के मुनाफ़े पर भी देखने को मिलेगा आए में भी रवेन्यू में देखने को मिलेगा रवेन्यू में ज्यादा कुछ ग्रोथ रहेगी नहीं लेकिन कि यह कुछ कारोबार बेचे हैं कम्टी ने उसका जो असर है वो कम्पटी के मार्जिन और मुनाफ़े पर देखने को मिलेगा इसलिए हम एबिटा में एक्सपेक कर रहे कि 18% की ग्रोथ रह हैं उससे अब आने वाला कॉर्टर कम्टी कैसा रहेगा इस तरह की कॉमेंट्स पर हमाई नजर रहेगी तो टाटा केमिकल्स मार्जिन पर ज़रूर नजर रखे इस बार ठीक है मार्जिस तो बढ़ कर रहेंगे उसकी वज़े है कि निजर लेंड में जो कारोबार उने बेचा है उससे आपको मार्जिस धरते हुए दिखेंगी अब इटा कामकाजी मुनाफ़ा 18% बढ़ेगा जैसा भी सब कुछ डिसकाउंट है क्या क्योंकि जब करंसी वीक हो हो रही थी तब ही ऐसा सोचा गया था कि टाटा केमिकल जब चाइना में पॉलुशन से जुड़ी ही कुछ कमपनी केमिकल की बंद हो रही थी तब ही टाटा केमिकल यह रिजल्ट की वेट किये भी नहीं थोड़ा सा उपर आया हुआ है आपके इस पर राय क्या है देखें मेरी राय तो अभी भी होल्ड की है मुझे सम्हाओ कन्विक्षन आता है इस टॉक में अगर लॉंगर रॉन के लिए देखें तो अच्छा लगता ही है और जो री स्ट्रॉक्चरिंग अभी हुई है और यह ग्रूप काफी एक्टिव हो रखी है री स्ट्रॉक्चर और इन लेवल्स पे चुकि थोड़ा सा माकेट्स भी ऐसे ही चल रहे हैं तो आज भी करेक्शन दिख रहा है तो थोड़ा वीड भी करना चाहिए बट फिर भी सार सो चालिस पचास के लिए बिल्कुल लॉंग टर्म के लिए बाइंग की जा सकती है ठीक ग्रासे में वायो आई कंपैर्जन नहीं हो पाए गाडिंपीस परी क्योंकि पिछली बार इनोंने एक एजश्मेंट किया था इसमें अलते बिला नुओ कारोबार अमर्ज डीमर्ज हुआ था इस तकर में सिक्वेंचिली खाली कंपैर हो पाएंगे और सिक्वेंचिली ब मुनाफ़ आदा परसंट गिरने का अनुमान है अपरेटिंग मुनाफ़ कामका जी मुनाफ़ जो होता है उकरीब 37% बढ़ने का अनुमान है मार्जिन स्लाइटली गिरेंगे और अवर ओर आए भी जो है उकरीब आदा परसंट क्या सपस बढ़ घट सकते हैं तो बहुत जैन साब थोड़ी confusion है बताईए फिर करना क्या है इसका क्या देखें और किसको छोड़ें या फिर छोड़ी रहें सिर्फ होल्ड ही रखें इसके अंदर जिनके आस पोजिशन सिर्फ होनी के लिए है यह numbers में खरिदने वाला share नहीं है बिल्कुल वैसा ही है देखें यह stock को जिस तरीके से last year तो restructuring हुआ ही था और comparison नहीं कर सकते है जैसे सुमीद जी भी कह रहे थे और फिर भी मैं कहूंगा कि इस stock को hold तो करना चाहिए सम्हाओ मुझे ऐसा लगता कि अब बहुत ज़्यादा downside यहां से लगता नहीं एक neutral सा stance है मेरा भी और 1030 के target के लिए और थोड़ा longer term target मेंने बढ़ा ही दिया है तो मेरे इसाफ से तो इसको hold करके रख सकते रादर दन taking a fresh position for results ठीक होड़ी करें इसमें 1030 मुनासे वाला मंडे जारे नमबर्स तो कमजोरी है यह quarter भी NPA का ही अगर आख्टा देख ले 28% यह आख्टा देखने को मिलेगा घाटे में इस बार भी रहेगी NIA के growth flat रहेंगे एक मात्री ट्रिजर है बैंक के सामने वो यह है कि जब LIC इसमें stake खरी देगी और जब capital infusion होगा 10,000 से 11,000 करोर की capital infusion की बात की जा रही है तो इनकी capital में सुधार होगा उसके बात क्या जो process है वो आने वाले समय में देखने वारत है वो एकात quarter में सुधने वारी चीज़ है भी नहीं पूरी strategy जब तक बनेगी तब की बात देखी जाएगी कि आगे कैसा देखने को मिलता ह लेने वाले quarters में हैं फिलाल provisioning quarter on quarter basis में फिर से 150% बढ़ेगी लेकिन कमाई भी बढ़ेगी cross NPS भी sequential basis पर बढ़ रहे हैं तिमाही दर तिमाही वो भी बढ़ रहे हैं तो जैन सब आप तो में को लग रहा है नहीं करेंगे सको buy के बारे में अगर करेंगे भी तो फिर आप evaluation के पर करेंगे देना पड़ेगा और मुझे लगता है थोड़ा सा और भी समय देना पड़ सकता है बट एक स्टॉक में जबरदस्त एक volatility बनी भी है और कई बार क्या होता है यह थोड़ी भी अगर कोई positive news आएगी results में तो अच्छा का सा उपड जा सकता है negative news आएगी तो बहुत जादा नी और दूसरी institution या कोई वो टेक ओबर करती बट I feel की hold किया जा सकता है लेकिन हमने शुरुआत की थी numbers के साथ लेकिन बात पहुंची है LIC के साथ इसलिए LIC numbers दोनों का अगर आप मिला रहें तो एक बार है hold to buy वाला share तो बनता ही है इसलिए कारेकरम जरूरी है ना किवाल सिर कंपनी के बारे में जिसमीत नहीं सबसे पहले बताया था कि टरनराउंट होना शुरू हो जाएगा वो इनके हलोल प्लांट से थी बात है सन फार्मा की तो सुमीत बताया numbers कैसे आ रहे हैं हलोल प्लांट के साथ साथ सन फार्मा केस में एक और adjustment है पिछले साल इनों ने तीन स परसेंट के आसबस मुनाफ़ा आने का अनुमान है 4-5 परसेंट इबीटा मार्जिन बढ़ रहे हैं इनके इबीटा भी 42 परसेंट बढ़ने का अनुमान है और विक्री भी 13-13 परसेंट बढ़ रही है कंप्री के नंबर face of it तो अच्छी दिख रहे हैं adjustment भी कर देंगी तो भी 67% गया स्वसके improvement है लेकिन सारा खेल क्योंकि टैरो के नंबर साल में आया थे और वो weak थे तो ये अनुमान लगाना मुश्किल हो रहा है कि क्या टैरो के नंबर से ज़्यादा खराब नंबर आएंग कोई buy करना है नहीं मेरे इसाफ से तो देखें बाइंग की जा सकती है थोड़ा downside भी आ सकता ऐसा नहीं है बट overall फार्मा सेक्टर पर bullish है जिस तरी के से currency devalue हो रही है उसका भी ये beneficiary रहेगा positive news थी हलोल वाली हलागि टैरो के नंबर से अच्छे नहीं आएं बट फिर भी मै जैतर योगी US की recovery और सब देखने के बाद मुझे लगता है कि stock को लें और थोड़ा सा लंबा नजरिया रखें साड़े 600 तक का target आने वाले कुछ quarters के बाद दिखेंगे बाकी एक बार short term target 500 पिच्चा से तक भी ले सकते हैं ठीक है अब दो श्याइज देवान housing से अच्छे numbers यह expected हैं इंडेस्ट जो नए accounting इंडियम उसके वज़े से ज़रू थोड़ा बेस हमारे अनुमान से चेंज होगा लेकिन NPA के numbers और ग्रो स्टोरी इंटाक्ट है एवें 32% ग्रोथ और NPA जो है वो आखरे 1% के नीचे ही डिखने का अनुमान है कि क्या 1% NPA कम होंगे और मुनाफ़ा बढ़ेगा और 26% बढ़कर आएगा ब्यास से जो आये होती वो भी 25% बढ़ेगी सुमेथ जिलिट के नंबर कैसे आ रहे हैं जन साब आप भी महर लाएंगे दोनों को बाई बोलेंगे जिलिट और दिवान बिलकुल बिलकुल मुझे दोनों ही अच्छे लगते है जिलिट मैंने वैसे भी रेक्मेंड किया है कई बार आपके special shows में और मुझे FMCG पे जिस तरीके से बाकी लोग के अच्छे नंबर्स आये हैं और ये तो particularly बहुत अच्छी कंपनी है और base भी low है अच्छा चलेगा male wellness पे वैसे ही बहुत जबरदस मैं bullish हूँ तो मुझे लगता है कि जिलिट पे बिल्कुल ध्यान दिया जा सकता है बाइंग भी की जा सकती इन लेवल्स पे बहुत ही consolidated और downside नहीं है और divan housing भी price to book value multiples के लिहाद से देखे तो काफी सस्ता है as compared to its peers और जिस तरीके से growth consistently देते आ रही है आगे भी देगी तो मेरे इसाब से तो बिल्कुल इसको भी buy किया जा सकता है जरूर से थोड़ा अगर नीचे आएं तो घबराई नहीं hold करके रखें तो लंबे समय में तो पैसा बनेगा ही बनेगा शुक्रे जर्ण साब आज समय देने के लिए बताने के लिए कि अलग अलग stocks में क्या पैसे यह मुनाफ़े के मंडे में बिल्कुल fit पैट रहा है जर्ण साब शुक्री आपका समय देने के लिए सुमित शुक्री आप